हाय दोस्तों, all competitive exams RS Verma YouTube channel में आपका स्वागत है। आइए मैथ का प्रश्न है उसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो पचपनवा प्रश्न है, उस एक वस्तु को उस एक वस्तु को तीन सौ अट्ठासी रुपये में बेचा जाता है तो तीन परसेंट की हानि होती है। यदि वस्तु को आठ परसेंट के लाभ पर बेचा जाना हो तो इसका विक्रय मूल्य रुपए में कितना होगा? ऑप्शन है चार सौ बारह, चार सौ चौवालीस, चार सौ बत्तीस, चार सौ साठ। तो आइए इसके सोल्यूशन पर चर्चा किया जाए। ये देखिए इसका सोल्यूशन है। तीन परसेंट को आप तीन बटा सौ लिख सकते हैं, यानी सौ रुपये पर तीन का घाटा। तो सौ रुपये पर तीन का घाटा तो कितने में बेचेगा? सत्तानवे रुपये में बेचेगा। सौ रुपये उसका सेलिंग प्राइस अथवा कॉस्ट प्राइस है, यानी कि क्रय मूल्य है, सत्तानवे रुपये उसका सेलिंग प्राइस है। तो सत्तानवे तो है नहीं, रियल में कितना है? तीन सौ अट्ठासी है। सेल जो किया है तीन सौ अट्ठासी रुपये में किया है। तो सत्तानवे का कितने गुना है? तो चार गुना है। तो सीपी भी चार गुना होगा, तो सौ का चार गुना सीपी भी हो जाएगा, यानी चार सौ रुपये उसका क्रय मूल्य था। अब क्रय मूल्य पर ही लाभ कमाएगा वो आठ परसेंट का, तो सौ रुपये पे आठ परसेंट आठ होता है, तो चार सौ का आठ चौका बत्तीस, यानी चार सौ बत्तीस रुपये में उसको क्या कर देगा? सेल कर देगा। तो इस प्रश्न का जो है सी विकल्प सही है, चार सौ बत्तीस। आइए पचपन के बाद छप्पनवें नंबर के प्रश्न पे हम लोग चला जाए। ये देखिए छप्पन नंबर का प्रश्न है, नौ संख्याओं का औसत जो है, नौ संख्याओं का औसत यानी एवरेज जो है उन्नीस है। यदि प्रथम चार संख्याओं का औसत चौदह है तो अंतिम पांच संख्याओं का औसत ज्ञात करें। ऑप्शन है तेईस, दस, बीस, पच्चीस पॉइंट टू फाइव। आइए इसके सोल्यूशन पे भी हम लोग चर्चा करते हैं। आइए देखिए सोल्यूशन को देखा जाए और समझा जाए। उन्नीस मतलब नौ संख्याएं हैं, उनका एवरेज जो है उन्नीस है, तो उन्नीस का नौ में गुणा कर देंगे तो टोटल सम आ जाएगा एक सौ इकहत्तर। नौ संख्याओं का जो सम है, योग है, वो एक सौ इकहत्तर आ जाएगा। और चार संख्याओं का जो एवरेज दिया है वो चौदह दिया है, तो चार संख्या इसका भी सम क्या होगा, गुणा कर देंगे तो छप्पन आ जाएगा। एक सौ इकहत्तर में से छप्पन घटा देंगे तो एक सौ पंद्रह आ जाएगा। ये बचा है क्या, पांच संख्याओं का योग, पांच संख्याओं का जोड़ने पर जो योग होता है वही बचा है, ठीक है, एक सौ पंद्रह। तो एक सौ पंद्रह भागे पांच कर देंगे तो आ जाएगा तेईस। तो ये पांचों संख्याओं का जो एवरेज होगा वो तेईस होगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, यानी सत्तावनवां प्रश्न, देखते हैं उसका सोल्यूशन।
ये देखिए सत्तावनवां प्रश्न है। एक इलेक्शन में दो प्रत्याशियों के लिए हुए मतदान का अनुपात चार संबंधे नौ था। विजयी प्रत्याशी को नौ लाख चौरासी हजार तीन सौ इक्कीस मत प्राप्त हुए, तो डाले गए मतों की संख्या कितनी थी? चौदह लाख इक्कीस हजार सात सौ सत्तानवे, सत्रह लाख बारह हजार पाँच सौ सत्तानवे, उन्नीस लाख बारह हजार पाँच सौ सतहत्तर, पंद्रह लाख इकहत्तर हजार दो सौ उन्यासी। तो कौन सा इसका ऑप्शन सही है? आइए चलते हैं सोल्यूशन की ओर। तो देखिए ए और बी जो है दो प्रत्याशी हम मान लेते हैं, इसको चार वोट मिला, इसको नौ वोट मिला। चार संबंधी नौ का मतलब है, मान लेते हैं इसको चार एक्स और नौ एक्स, कुछ भी आप मान सकते हैं। तो यानी चार और नौ के रेशियो में जो है वोटिंग, वोट प्राप्त हुए हैं इनको, ए और बी को। और नौ को जो वोट मिला है, यानी बी को जो वोट मिला है वो जो है इतना मिला है नौ लाख चौरासी हजार तीन सौ इक्कीस, ठीक है। बी को वोट इतना मिला है, यानी नौ की वैल्यू को बता रहा है ये। तो एक की वैल्यू कितनी होगी? तो नौ लाख चौरासी हजार तीन सौ इक्कीस में नौ से भाग कर देंगे तो आ जाएगा इतना, ठीक है। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख नौ हजार तीन सौ उनहत्तर वोट आ गया एक की वैल्यू। तो पूछा है टोटल वोट कितना पड़ा है, तो टोटल वोट नौ चार तेरह ही तो पड़ा है, तो तेरह का मान निकाल लिए। तो एक लाख नौ हजार तीन सौ उनहत्तर गुणे तेरह कर देंगे तो चौदह लाख इक्कीस हजार सात सौ सत्तानवे इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो कुछ भी नहीं था प्रश्न में, इसमें जो है कुछ भी नहीं था। तो कैसा लग रहा है आपको वीडियो, कमेंट में, कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करते रहिएगा। तो आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ये देखिए अट्ठावनवां प्रश्न है, आइए इसको पढ़ लिया जाए। एक निश्चित कार्य को पूरा करने के लिए बीस व्यक्तियों को बीस व्यक्तियों को दिन में आठ घंटे कार्य करते हुए पंद्रह दिनों का समय लगता है। उसी कार्य को चार दिनों में पूरा करने के लिए साठ व्यक्तियों को प्रतिदिन कितने घंटे कार्य करना चाहिए? ग्यारह घंटा, बारह घंटा, नौ घंटा, दस घंटा। आइए इसके सोल्यूशन पे चला जाए। ये देखिए अट्ठावन का सोल्यूशन है, बस एक लाइन में। तो इसमें फार्मूला क्या लगता है, M one D one H one बटे डब्ल्यू वन। तो वर्क जो है दोनों सेम है, ठीक है, तो एक ही कार्य है। तो ये बीस व्यक्ति हैं, आठ घंटा काम कर रहे हैं, तो पंद्रह दिनों में काम खत्म हो जा रहा है। ये जो है <clears throat> आ, इसमें जो है प्रश्न को थोड़ा देख लिया जाए क्या। तो ये जो है चार दिनों में कार्य को पूरा करना है, व्यक्तियों की संख्या बढ़ गई, साठ हो गई, तो कितने घंटे कार्य करना पड़ेगा, तो ये घंटा पूछा है, ठीक है।
तो साठ को बीस से काटेंगे तो तीन बार में कट जाएगा, तीन से पंद्रह को काटेंगे पांच बार में कट जाएगा, चार से आठ को काटेंगे दो बार में कट जाएगा, तो ये पांच गुना का दस, यानी कि जो है साठ व्यक्ति चार दिन में काम खत्म करना है तो दस घंटे पर डे काम करेंगे। ठीक है, ये इसका सोल्यूशन है। तो बस आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।